नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. हरियाणा मौसम अपडेट। हरियाणा में बारिश के साथ चली तेज आंधी, दिन में ही छाया अंधेरा, जानिए आगे कैसे रहेगा मौसम। वर्तमान कमजोर सक्रिय प्रणाली पश्चिमी विक्षोभ ने सोमवार को अपना असर हरियाणा व एनसीआर दिल्ली पर दिखाना शुरू कर दिया। सोमवार दोपहर बाद राजस्थान में नए बादलों का फुटाव और निर्माण हुआ, जिसके बाद शाम पाँच बजे बाद हरियाणा के जिलों सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, हांसी, चरखी दादरी, झज्जर व रोहतक के अधिकतर स्थानों पर हल्की बारिश और साथ ही साथ तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अंधड़ चली, जिससे कई जगहों पर दिन के समय अंधेरा छा गया। कई जगह पेड़ और बिजली के खंभे भी गिर गए हैं। मंगलवार यानी आज हरियाणा एनसीआर से इस मौसमी प्रणाली की समाप्ति हो जाएगी और हरियाणा एनसीआर दिल्ली में अधिकतर स्थानों पर अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी। साथ ही संपूर्ण इलाके में भीषण गर्मी और प्रचंड हीट वेव यानी लू अपने तीखे तेवरों से आगाज करने वाली है। इसके साथ ही साथ तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी। हरियाणा एनसीआर के सप्ताहांत तक अधिकतर स्थानों पर अधिकतम तापमान की बात करें तो चालीस डिग्री से लेकर छियालीस डिग्री सेल्सियस और इससे अधिक पहुंचने की भी संभावना व्यक्त की जा रही है। हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, हरियाणा के चार हजार आठ सौ अट्ठावन क्लर्कों की भर्ती का परीक्षा परिणाम रद्द हुआ, नए रिजल्ट जारी करने के आदेश जारी हुए। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा सितंबर 2020 में चार हजार आठ सौ अट्ठावन क्लर्कों की भर्ती का जो परिणाम जारी हुआ था, उसके खिलाफ हाईकोर्ट में दायर कई याचिकाओं को स्वीकार करते हुए हाईकोर्ट ने इस परीक्षा परिणाम को रद्द कर दिया है। साथ ही आयोग को तीन महीनों में नए सिरे से संशोधित परिणाम जारी करने के आदेश दिए गए हैं। हाईकोर्ट में याचिका दायर कर बताया गया था कि दो हजार उन्नीस में चार हजार आठ सौ अट्ठावन क्लर्कों की भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए थे, जिसके बाद लिखित परीक्षा ली गई और सितंबर 2020 में इसका परिणाम जारी किया गया था। इस परिणाम को कई आवेदकों ने हाईकोर्ट में चुनौती देते हुए कहा था कि परिणाम जारी करते हुए आयोग ने बड़े स्तर पर गलती की है, जिसके चलते कई योग्य आवेदकों का चयन नहीं हो पाया है। लिहाजा हाईकोर्ट ने इस भर्ती परीक्षा के परिणाम को रद्द करते हुए आयोग को आदेश दिए हैं कि वह नए सिरे से संशोधित कर तीन महीनों में परिणाम जारी करे। साथ ही हाईकोर्ट ने यह भी कहा है कि इस गलती के लिए आयोग पर जुर्माना लगाया जा सकता था, लेकिन वह ऐसा नहीं कर रहे हैं। हरियाणा में 18 से उनसठ वर्ष के लोगों को मुफ्त लगेगी बूस्टर डोज, सीएम मनोहर लाल ने की घोषणा। हरियाणा के लोगों के स्वास्थ्य को प्राथमिकता देते हुए हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कोविड रोधी टीकाकरण अभियान को आगे बढ़ाते हुए 18 साल से लेकर उनसठ साल के आयु वर्ग के वयस्क नागरिकों के लिए मुफ्त बूस्टर डोज लगाने की घोषणा की है। पात्र लाभार्थी हरियाणा के किसी भी सरकारी अस्पताल या डिस्पेंसरी से दो सौ पचास रुपए की बूस्टर डोज मुफ्त में यानी फ्री प्राप्त कर सकते हैं। हरियाणा में उक्त आयु वर्ग के लगभग एक दशमलव दो करोड़ लाभार्थी है। इस पर लगभग तीन सौ करोड़ रुपए खर्च आने वाला है, जिसे राज्य द्वारा कोविड राहत कोष से वहन किया जाएगा। मनोहर लाल ने कोरोना संक्रमण के मामलों में वृद्धि को देखते हुए लोगों से मास्क पहनने की अपील की है तथा बार-बार हाथ धोने जैसी सावधानियों का पालन करने का भी अनुरोध किया गया है।
हरियाणा विजिलेंस ज्यादा मजबूती से करेगी काम, सीबीआई से मिले अफसर, भ्रष्टाचारियों की नींद हराम। हरियाणा सतर्कता ब्यूरो यानी विजिलेंस सुविधा शुल्क के चक्कर में प्रदेशवासियों के काम रोकने वाली काली भेड़ों पर शिकंजा कसने की मुहिम तेज करने वाली है। विजिलेंस प्रमुख की ओर से इस दिशा में कई कदम उठाए जा रहे हैं। इसी क्रम में विजिलेंस को सीबीआई का अनुभव रखने और बेहतरीन जांच करने वाले चार अधिकारी मिल गए हैं, जो रिश्वतखोरों को पकड़ने के बाद उन्हें सजा भी दिलाने का काम करेंगे। हरियाणा विजिलेंस की ओर से चलाई जा रही वर्तमान में मुहिम का असर साफ दिखने लगा है। आने वाले दिनों में सीबीआई से आई यह अधिकारी अपनी कार्रवाई को ज्यादा तेज कर सकते हैं। हरियाणा विजिलेंस ब्यूरो प्रमुख शत्रुजीत कपूर से पूछे जाने पर कहा है कि लोगों को बिना किसी भय के इस तरह के तत्वों की शिकायत करने से पीछे नहीं हटना चाहिए। विजिलेंस इस तरह के तत्वों को बख्शने वाली नहीं है। कपूर ने कहा है कि कोई भी कितना भी प्रभावशाली हो, हम करप्शन के मामले में किसी भी तरह से दबाव में आने वाले नहीं है। अब मात्र पचास रुपए में करवाएं पांच लाख रुपए का बीमा, जानिए हरियाणा सरकार की इस योजना के बारे में। हरियाणा में स्थापित ट्रेडर्स के लिए मुख्यमंत्री व्यापारिक समूह निजी दुर्घटना बीमा यानी chief minister traders group personal accident insurance योजना चलाई गई है। इसके तहत ट्रेडर्स मात्र पचास रुपए देकर बीमा करवा सकते हैं। इसके तहत ट्रेडर्स को पांच लाख रुपए का बीमा कवर दिया जाएगा। इसके लिए हरियाणा उद्यम मेमोरेंडम यानी एच व उद्यम रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है। महेंद्रगढ़ के उपायुक्त श्यामलाल पूनिया ने बताया कि हरियाणा उद्यम मेमोरेंडम यानी एच व उद्यम रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए जिला एमएसएमई केंद्र में हेल्प डेस्क स्थापित किया गया है। इसमें नए उद्यम रजिस्ट्रेशन के साथ साथ पुराने उद्योग आधार मेमोरेंडम भी किया जाएगा। यह हरियाणा सरकार द्वारा सभी उद्यमों को एक मंच पर लाने की अनूठी पहल है। उन्होंने बताया कि हरियाणा राज्य में स्थापित सभी एमएसएमई उद्योगों को एक प्रमुख पहचान पंजीकरण संख्या प्रदान की जाएगी, जिससे सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्योग अनेक प्रकार के अनुदान सब्सिडी स्कीमों का लाभ उठा सकेंगे। इच्छुक उद्यमी एवं व्यापारी Aadhaar card, PAN card, bank खाता विवरण, मोबाइल नंबर जो कि आधार कार्ड से जुड़ा हुआ हो एवं उद्योग का संपूर्ण विवरण, निवेश, उद्यम स्थापना तिथि, एम्प्लॉयमेंट, ईमेल सहित पूरा पता इत्यादि दस्तावेज साथ लाकर कार्यालय में अपना उद्यम रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। उन्होंने बताया कि कार्यालय में उद्यम रजिस्ट्रेशन फ्री में किए जाते हैं। पंजाब के बाद अब हरियाणा पर आम आदमी पार्टी की नजर, अशोक तंवर ने दिए राव इंद्रजीत के आप में शामिल होने के संकेत। आम आदमी पार्टी यानी आप दिल्ली के बाद अब पंजाब में अपना परचम लहरा चुकी है। पंजाब विधानसभा चुनाव 2022 में आम आदमी पार्टी ने बानवे सीटें जीतकर पंजाब की गद्दी संभाल ली है। पंजाब पर अपनी जीत मनवाने वाली आम आदमी पार्टी की नजर अब हरियाणा पर है। हरियाणा कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष हाल ही में टीएमसी ज्वाइन करने वाले अशोक तंवर आम आदमी पार्टी में शामिल हो गए हैं। अहिरवाल क्षेत्र की नांगल चौधरी विधानसभा पहुंचे अशोक तंवर ने कहा कि जितने भी अच्छे लोग हैं वो आम आदमी पार्टी के हैं। उन्होंने कहा कि बड़े बड़े दिग्गजों को आम आदमी पार्टी ने पंजाब में साफ कर दिया, ये तो सफाई अभियान है जो देश में चल रहा है। राव इंद्रजीत के आम आदमी पार्टी में आने की संभावना पर सवाल किया गया तो तंवर ने कहा कि जो भी लोग अच्छे हैं वो आम आदमी के हैं। पंजाब की सरकार बनने के बाद हरियाणा के लिए पानी नहीं देने पर उन्होंने कहा कि अब हम हरियाणा में आएंगे तब संवाद बातचीत के जरिए इस मुद्दे को भी हल कर लेंगे। उन्होंने कहा कि हरियाणा में आम आदमी पार्टी बड़ा जनादेश हासिल करेगी।
किसानों की मौज, बियर का टेस्ट बिगाड़ने को तैयार जो एमएसपी से दोगुने रेट तक पहुँचे भाव। अनाज मंडियों में गेहूँ और सरसों के बाद अब जो भी अपने पूरे जोहर दिखाने लगा है। रूस यूक्रेन युद्ध के चलते जौ का आयात बंद होने के कारण बियर फैक्ट्रियों में जौ की सप्लाई कम हो गई है, जिससे इसके दाम एमएसपी से दोगुना तक पहुँच गए हैं। माल्ट की कीमतें भी जल्द बढ़नी शुरू हो जाएँगी, जिससे बियर के दामों में भी वृद्धि होना निश्चित है। जौ का न्यूनतम समर्थन मूल्य सोलह सौ पैंतीस रुपये प्रति क्विंटल है, जबकि ओपन मार्केट में यह तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल के आसपास बिक रही है। जौ में तेजी का सबसे बड़ा कारण रूस यूक्रेन युद्ध माना जा रहा है। यूक्रेन बड़ा जौ का उत्पादक देश होने के कारण वहाँ से जौ का काफी आयात होता है। आयात प्रभावित होने के कारण अब देसी जौ की डिमांड बढ़ गई है। आने वाले दिनों में जौ की कीमतों में और भी उछाल आने की संभावनाएं बन गई है। अभी से किसानों में सुंडी का डर, अनुदान की राशि ने बढ़ाया देसी कपास के बीज के भाव। किसानों ने गुलाबी सुंडी से नरमा कपास को बचाने के विकल्प के तौर पर देसी कपास की बिजाई करने की तैयारी पकड़ी। बहाई जुताई करके खेतों को तैयार किया, लेकिन किसानों को देसी कपास का बीज नहीं मिल पा रहा है। मुंह मांगे भावों पर किसानों को भिवानी शहर कस्बों के किसी भी सरकारी व गैर सरकारी दुकान पर बीज उपलब्ध नहीं हुआ है। हालात ये बन रहे हैं कि पड़ोसी जिलों में भी बीज उपलब्ध नहीं हो पा रहा है। बीज की उपलब्धता न होने की वजह से किसानों ने मजबूरन नरमा कपास की बिजाई करने आरंभ कर दी है। ऐसे में सरकार का देसी कपास की बिजाई का टारगेट सिरे नहीं चढ़ता नजर आ रहा है, क्योंकि देसी कपास में गुलाबी सुंडी का प्रहार न के बराबर होता है, जिसकी वजह से इस बार देसी कपास के बीज की मांग ज्यादा हो गई है। साथ ही देसी कपास की बिजाई के प्रति किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए हरियाणा सरकार ने तीन हजार रूपए प्रति एकड़ के हिसाब से अनुदान देने की घोषणा की है, जिसके लिए मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर पच्चीस अप्रैल से लेकर इकतीस मई दो हजार बाईस तक फसल का पंजीकरण करवाए जाने के निर्देश जारी किए गए हैं। गुलाबी सुंडी के नुकसान से बचने व अनुदान राशि पाने के मकसद से अधिकांश किसानों ने देसी कपास की बिजाई का मन बनाया है। जिला कोर्ट यमुनानगर में लिफ्ट ऑपरेटर, अल्टरनेटर ऑपरेटर के पदों पर आवेदन मांगे गए हैं। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वह अपने आवेदन भेज सकते हैं। उम्मीदवारों को इन पदों के लिए अपने आवेदन ऑफलाइन माध्यम से भेजने होंगे। आपको बता दें कि यह भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट आधार पर की जाएँगी। उम्मीदवार अपने आवेदन भारतीय डाक के माध्यम से भेज सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि सात मई दो हजार बाईस है। लिफ्ट ऑपरेटर के पदों के लिए इंटरव्यू बारह मई दो हजार बाईस को दोपहर दो बजे ज्यूडिशियल कोर्ट कॉम्प्लेक्स यमुनानगर में होंगे। वहीं जनरेटर ऑपरेटर के पदों के लिए इंटरव्यू तेरह मई दो हजार बाईस को दोपहर दो बजे ज्यूडिशियल कोर्ट कॉम्प्लेक्स यमुनानगर में ही होंगे। उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे बताई गई तारीखों को दोपहर एक बजे ज्यूडिशियल कोर्ट कॉम्प्लेक्स यमुनानगर में पहुँच सकते हैं। आवेदक दसवीं पास होने चाहिए। न्यूनतम आयु की बात करें तो अठारह वर्ष और अधिकतम आयु बयालीस वर्ष होनी चाहिए। उम्मीदवारों का चयन इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। पंजाब में भारी बहुमत से सत्ता हासिल करने वाली आम आदमी पार्टी हरियाणा में लगातार अपना जनाधार बढ़ाने में जुटी हुई है। पंजाब के बाद अब पार्टी हरियाणा में अपने सात नामी गिरामी चेहरों को अपने साथ जोड़ रही है। पंजाब फतेह से उत्साहित आम आदमी पार्टी खुद को कांग्रेस पार्टी के विकल्प के तौर पर देख रही है। हालांकि पार्टी को हरियाणा में कैसी सफलता मिलेगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसी कड़ी में अब भिवानी के रहने वाले ओलंपिक चैंपियन मुक्केबाज विजेंद्र सिंह मंगलवार को आम आदमी पार्टी का दामन थाम सकते हैं। विजेंद्र सिंह मंगलवार को सुबह पहले दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मुलाकात करेंगे। उसके बाद पार्टी प्रभारी डॉक्टर सुशील गुप्ता और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के साथ अरविंद केजरीवाल ही विजेंद्र सिंह को अपनी पार्टी में शामिल कराएंगे। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि साल 2024 में होने वाली लोकसभा चुनाव में विजेंद्र सिंह भिवानी महेंद्रगढ़ सीट से चुनाव मैदान में उतर सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ पर यह भी बता दें कि मुक्केबाज विजेंद्र सिंह ने साल 2019 में लोकसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी के टिकट पर दक्षिणी दिल्ली से चुनाव लड़ा था, लेकिन जीत तो दूर की बात, वो अपनी जमानत तक बचाने में कामयाब नहीं हो पाए थे। हरियाणा बोर्ड के 10वीं और 12वीं के छात्रों के लिए बड़ी खबर है। आपकी जानकारी के लिए बता दिया जाए कि हरियाणा बोर्ड के 10वीं और 12वीं का रिजल्ट जून के पहले हफ्ते में जारी किया जा सकता है। यह जानकारी हरियाणा बोर्ड के चेयरमैन ने दी है। हरियाणा बोर्ड की 10वीं और 12वीं की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन 28 अप्रैल से प्रारंभ होगा। आपको बता दें कि दोनों कक्षाओं के परिणाम जून के दूसरे सप्ताह में जारी किए जा सकते हैं। यह जानकारी हरियाणा बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर जगबीर सिंह ने साझा की है। उन्होंने बताया कि बारहवीं कक्षा की निरस्त परीक्षा अट्ठाईस अप्रैल को दोबारा कराई जाएगी। हरियाणा के इन आठ जिलों का गेहूं जाएगा विदेश, हैफेड करेगा खरीद। हरियाणा के आठ जिलों कुरुक्षेत्र, करनाल, पानीपत, जींद, भिवानी, हिसार, फतेहाबाद और सिरसा के किसानों के लिए खुशखबरी है। इन जिलों का गेहूं न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी से ज्यादा भाव पर खरीदकर विदेश भेजा जाएगा। हैफेड नामक एजेंसी को इस खरीद का जिम्मा सौंपा गया है। बता दें कि इन जिलों से गेहूं के नमूने प्रयोगशाला में भेजे गए थे। हालांकि कुरुक्षेत्र, करनाल और पानीपत जिले से गेहूं के कुछ नमूने गुणवत्ता के मामले में हैफेड के तय मानकों पर खरे नहीं उतर पाए थे, लेकिन बाद में इन जिलों से भी गेहूं को निर्यात के लिए चुन लिया गया है। एजेंसी आठों जिलों से दो लाख टन गेहूं खरीद करेगी। एजेंसी ने प्रति क्विंटल दो हजार चालीस रुपए का मूल्य तय किया है, जबकि न्यूनतम समर्थन मूल्य प्रति क्विंटल दो हजार पंद्रह रुपए है। रूस और यूक्रेन के बीच छिड़ी जंग की वजह से अंतर्राष्ट्रीय बाजार में गेहूं की डिमांड बढ़ गई है, जो हैफेड ने व्यावसायिक खरीद करने का भी निर्णय लिया है। हरियाणा में कुल कोरोना केस अठारह सौ अट्ठाईस, पिछले 24 घंटे में नए केस 470 आए, पॉजिटिविटी रेट पहुंची पाँच दशमलव एक चार परसेंट। हरियाणा में कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। पिछले 24 घंटों के दौरान कोरोना के 470 नए मरीज सामने आए हैं, जबकि हरियाणा में कुल मरीजों का आंकड़ा एक हजार आठ सौ अट्ठाईस तक पहुंच गया है। सबसे ज्यादा मरीज गुरुग्राम में तीन सौ सत्तानवे और फरीदाबाद में उनचास मरीज हैं। आठ जिलों में कोई मरीज नहीं है। प्रदेश में कुल एक्टिव अठारह सौ अट्ठाईस मरीजों में सबसे ज्यादा गुरुग्राम में तेरह सौ पाँच और फरीदाबाद में चार सौ अठारह है। प्रदेश में कोरोना के रिकवरी रेट अठानवे दशमलव सात चार प्रतिशत, वहीं पॉजिटिविटी रेट पाँच दशमलव एक चार प्रतिशत है। दुनिया में कोरोना वायरस फैलने की रफ्तार फिर से तेज हो गई है। भारत में लगातार छठे दिन दो हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं। इधर कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच राजधानी दिल्ली में डेंगू के मरीज भी डराने लगे हैं। राजधानी दिल्ली में अब डेंगू के छिहत्तर मरीज सामने आए हैं।
दो हिस्सों में बटी पाकिस्तान फौज, एक हिस्सा इमरान के करीबी जनरल फैज का तो दूसरे के कमान आर्मी चीफ के हाथों में। इमरान खान सरकार गिरने के बाद पाकिस्तान में फौज की मुश्किलों में तेजी से इजाफा हुआ है। इमरान के करीबी पूर्व मंत्री सरकार गिराने के लिए सीधे तौर पर फौज को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। देश और विदेश में मौजूद इमरान खान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी पीटीआई के सोशल मीडिया सेल फौज को खुलेआम गालियां दे रहे हैं। फौज में भी बंटवारा सीधा नजर आने लगा है। एक तबका पूर्व ISI chief lieutenant general Faiz Hameed के साथ है और उन्हें ही नवंबर में अगला आर्मी चीफ बनते देखना चाहता है। वहीं फैज हमीद इमरान के दाएं हाथ माने जाते हैं। दूसरा हिस्सा army chief general Qamar Javed Bajwa के कब्जे में है। पाकिस्तान के इतिहास में फौज की जितनी जगहसाई इमरान खान के दौर में हुई है, उतनी पहले कभी नहीं हुई। पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट, यूट्यूबर और कॉलमनिस्ट आरजू काजमी कहते हैं कि इमरान ने सबसे बड़ा पाप यह किया है कि फौज को भी दो हिस्सों में बांट दिया। आज एक गुट के नेता army chief general Qamar Javed Bajwa हैं तो दूसरे धड़े की कमान पूर्व ISI chief lieutenant general Faiz Hameed के हाथ में है। हमीद और इमरान खान बहुत करीबी दोस्त हैं। पिछले साल अक्टूबर में इमरान ने उनका ट्रांसफर रुकवाने के लिए बाजवा से सीधा पंगा लिया था। ट्विटर के मालिक बने एलन मस्क, टेस्ला के फाउंडर ने 44 बिलियन डॉलर में खरीदा, हर शेयर के लिए चौवन डॉलर में हुई cash deal. Tesla CEO Elon Musk Twitter के नए मालिक बन गए हैं। मस्क ने ट्विटर को खरीदने के लिए 44 बिलियन डॉलर यानी तीन हजार तीन सौ अड़सठ अरब रुपए की डील की है। इस हिसाब से मस्क को ट्विटर के हर शेयर के लिए चौवन दशमलव दो शून्य डॉलर यानी चार हजार एक सौ अड़तालीस रुपए चुकाने होंगे। ट्विटर के इंडिपेंडेंट बोर्ड के चेयरमैन ब्रेट टेलर ने रात बारह बजकर चौबीस मिनट पर एक प्रेस रिलीज में मस्क के साथ हुई डील के बारे में जानकारी दी। हालांकि इस डील के सार्वजनिक होने से पहले ही मस्क ने ट्वीट करके माइक्रो ब्लॉगिंग साइट को खरीदने के लिए संकेत दिए थे। मस्क ने लिखा था, उम्मीद है कि मेरे सबसे तीखे आलोचक ट्विटर पर बने रहेंगे, यही फ्री स्पीच के असल मायने होंगे। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi news. नमस्कार।